धर्म ग्रंथों में निहित है कि सावन महीने में भोले शंकर की पूजा करने से सभी प्रकार के सांसारिक सुखों की प्राप्ति होती है। साथ ही साधक को अंतकाल में भव सागर से मुक्ति मिलती है। भगवान शिव दीन दुखियों के दाता और जगत के पिता हैं। उनकी कृपा दृष्टि सब पर बरसती है। आथ साधक भगवान शिव के शरणागत होकर उनकी पूजा आराधना करते हैं। राज्य के तटीय जिलों में भारतीय मौसम विभाग ने बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। इसके मद्देनजर चिक्कामगलुरु की जिला कलेक्टर ने पांच तालुकाओं के सभी स्कूल सोमवार तक बंद कर दिया गया है। साथ ही महाराष्ट्र के रायगढ़ में भी बारिश के अलर्ट के मद्देनजर आज सभी स्कूल बंद रहेंगे। मौसम विभाग ने लोगों को भी सतर्क रहने को कहा है। Central board of secondary education CBSE की ओर से कक्षा दसवीं और कक्षा बारहवीं का कंपार्टमेंट रिजल्ट इस सप्ताह घोषित किया जा सकता है। जिन स्टूडेंट्स ने कंपार्टमेंट एग्जाम में भाग लिया था वे परिणाम की घोषणा के बाद ऑनलाइन रिजल्ट प्राप्त कर सकेंगे। रिजल्ट ऑफिशियल वेबसाइट cbse.gov.in पर जाकर चेक किया जा सकेगा। कर्नाटक पुलिस ने बेंगलुरु में हुई विपक्षी बैठक के दौरान बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के खिलाफ पोस्टर लगाने के मामले में तीन लोगों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने बताया है कि आरोपियों ने शहर में 20 जगहों पर पोस्टर लगाए थे। फिलहाल पुलिस राजनीतिक नेताओं की संलिप्तता का पता लगाने के लिए आरोपियों से पूछताछ कर रही है। राजस्थान में इस साल के अंत में होने जा रहे विधानसभा चुनाव में बिना मुख्यमंत्री के चेहरे के कांग्रेस और भाजपा के बीच मुकाबला हो सकता है। कांग्रेस ने जहां बिना मुख्यमंत्री के चेहरे के चुनाव में उतरने का औपचारिक ऐलान कर दिया है, वहीं भाजपा भी बिना मुख्यमंत्री के चेहरे के मैदान में उतरने की तैयारी कर रहा है। पाकिस्तान में बारिश ने जमकर तबाही मचाई है। खैबर पख्तूनख्वा प्रांत में बाढ़ से नौ लोगों की मौत हो गई। चित्राल जिले में 15 अगस्त तक आपातकाल लगा दिया गया है। प्रांत के अंतरिम मुख्यमंत्री मोहम्मद आजम खान ने राहत एजेंसी और जिला प्रशासन को हाई अलर्ट पर रहने का निर्देश दिया है। उन्होंने अधिकारियों को तुरंत राहत और बचाव कार्य शुरू करने का निर्देश दिया है। एक भारतीय छात्र पर कुछ संदिग्धों ने लूट के इरादे से जानलेवा हमला किया और उसकी गाड़ी लेकर भाग गए। इलाज के दौरान पीड़ित नाथ ने अपना दम तोड़ दिया। फिलहाल पुलिस आरोपियों की तलाश में जुट गई है। मृतक के परिवार को सूचित कर दिया गया है और 27 जुलाई को शव भारत लाया जाएगा। इसके विरोध में 200 से अधिक लोगों ने कैंडल मार्च निकाला। रूस की राजधानी मॉस्को में आतंकवादी ड्रोन से हमले किए गए। इस हमले को लेकर रूस के रक्षा मंत्रालय ने यूक्रेन पर आरोप लगाया है।
इस ड्रोन हमले में जानबूझकर इमारतों को निशाना बनाया गया। रूस की राज्य समाचार एजेंसियों ने आपातकालीन सेवाओं का हवाला देते हुए बताया कि ड्रोन के टुकड़े कोम्सोमोल्स्की एवेन्यू पर एक इमारत के पास पाए गए जो मध्य मॉस्को से होकर गुजरता है। कैलिफोर्निया विधानसभा में हालिया जाति भेदभाव विधेयक के खिलाफ लड़ने वाले एक प्रमुख भारतीय अमेरिकी दलित कार्यकर्ता की दिल का दौरा पड़ने से मृत्यु हो गई। उन्होंने क्यूपर्टिनो में एक नगर परिषद की बैठक में विधेयक के खिलाफ जोरदार भाषण दिया था। उनके मौत से देश में हिंदू अमेरिकी समुदाय के लोग सदमे में हैं। कैलिफोर्निया विधानसभा में हालिया जाति भेदभाव विधेयक के खिलाफ लड़ने वाले एक प्रमुख भारतीय अमेरिकी दलित कार्यकर्ता की दिल का दौरा पड़ने से मृत्यु हो गई। उन्होंने क्यूपर्टिनो में एक नगर परिषद की बैठक में विधेयक के खिलाफ जोरदार भाषण दिया था। उनके मौत से देश में हिंदू अमेरिकी समुदाय के लोग सदमे में हैं। रूस ने यूक्रेन के बंदरगाह शहर ओडेसा पर मिसाइल से जोरदार हमला बोला। ओडेसा के विश्व धरोहर केंद्र की साइटों पर हमले की यूनेस्को ने कड़ी निंदा की है। यूनेस्को ने इस हमले की निंदा करते हुए कहा कि रूस द्वारा ओडेसा के विश्व धरोहर केंद्र पर हमले से यूनेस्को बहुत निराश है और रूसी सेना द्वारा किए गए इस निर्मम हमले की कड़े शब्दों में निंदा करता है। राज्यसभा में विपक्ष के हंगामे के बीच आज सभापति जगदीप धनखड़ और टीएमसी के डेरेक ओब्रायन के बीच तीखी नोकझोंक देखने को मिली। लोकसभा में जहां सरकार ने विपक्ष से मामले में चर्चा की बात कही, वहीं विपक्ष पीएम मोदी के बयान देने की मांग पर अड़ा रहा। राज्यसभा में भी हंगामे के चलते कार्यवाही एक घंटे के लिए रोक दी गई थी। मणिपुर हिंसा के दौरान दो महिलाओं को नग्न घुमाए जाने के मुद्दे पर विपक्ष लगातार सरकार पर हमलावर है। संसद के दोनों सदनों में मणिपुर हिंसा और दो महिलाओं को नग्न घुमाए जाने को लेकर हंगामा हो रहा है। राज्यसभा के सांसद कपिल सिब्बल ने कहा है कि संसद में हंगामा तभी थमेगा जब सरकार इस मुद्दे पर अपना बयान देगी या सभी सवालों का जवाब देगी। स्पेन में हुए आम चुनाव में दक्षिणपंथी पॉपुलर पार्टी ने जीत हासिल की है। स्पेन की सत्तारूढ़ सोशलिस्ट सो ने चुनाव पोल की भविष्यवाणी से बेहतर प्रदर्शन किया। हालांकि चुनाव जीतने के बावजूद दक्षिणपंथी गुट स्पष्ट बहुमत से पीछे रह गया, जिससे सरकार बनाना और मुश्किल हो गया है। प्रधानमंत्री पेड्रो सांचेज ने लगभग निन्यानवे प्रतिशत वोटों की गिनती के साथ वामपंथियों की जीत का दावा किया है। आज से एक नया कारोबारी हफ्ता शुरू हो गया है। कारोबारी हफ्ते के पहले दिन बाजार में दोनों सूचकांक के अंक गिरकर खुले हैं। आज रुपया सपाट के साथ खुला है। इस हफ्ते कई कंपनी अपने तिमाही नतीजों का ऐलान करने वाले हैं। ट्विटर के नए लोगो से एलन मस्क का रिश्ता तेईस साल पुराना है। एलन मस्क से इस लोगो के खास जुड़ाव को लेकर चर्चाएं चल रही हैं।
एलन मस्क ने अपनी प्रोफाइल फोटो अपडेट कर दी है। असल में एक्स डॉट कॉम की स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे में होने जा रही थी। आपने भी रिटर्न फाइल कर दिया है तो आपको एक बार उसका स्टेटस जरूर चेक कर लेना चाहिए। अगर आपने ये काम अभी तक आईटीआर फाइल नहीं किया है तो आपको जल्द से ही काम निपटा लेना चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपको बाद में जुर्माना भरना होगा। आइए जानते हैं कि आप अपने रिटर्न का स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं। हर राज्य में हर महीने बैंक कुछ दिन के लिए बंद रहते हैं। अगस्त महीने में कई त्योहार आ रहे हैं, ऐसे में अगले महीने पंद्रह दिन तक बैंक बंद रहेंगे। भारत के केंद्रीय बैंक के द्वारा ही सरकारी और निजी बैंकों की छुट्टियों का निर्धारण किया जाता है। साल की शुरुआत में आरबीआई छुट्टियों का कैलेंडर जारी कर देता है। जल्द ही टाटा समूह एप्पल के लिए ठेके पर आईफोन बनाने वाली कंपनी का अधिग्रहण करने जा रही है। इस संबंध में समझौते को अंतिम रूप दे दिया गया है और अगस्त तक इसका मालिकाना हक टाटा के पास आ जाएगा। मीडिया में इस तरह की खबरें हैं कि दक्षिण कर्नाटक में विस्ट्रान कार्प की फैक्ट्री का अधिग्रहण टाटा समूह करने वाला है। इन दिनों जहां कुछ लोग मोटापे परेशान हैं तो वहीं कुछ अपने दुबलेपन से परेशान हो चुके हैं। खासकर पतले होने की वजह से मिलने वाले ताने अक्सर लोगों को ज्यादा परेशान करते हैं। यूं तो कई लोग वेट गेन के लिए नॉनवेज डाइट लेते हैं, लेकिन अगर आप शाकाहारी हैं और वजन बढ़ाना चाहते हैं तो इन फूड्स को डाइट में शामिल कर सकते हैं। आई फ्लू लगातार होती बारिश की वजह से बढ़ते जलस्तर के देश भर में गंभीर हालात बना दिए हैं। एक तरफ जहां जल भराव की वजह से बाढ़ के हालात बन गए हैं, तो वहीं दूसरी तरफ इसके कारण आई फ्लू का खतरा भी बढ़ रहा है। बीते कुछ समय से लगातार आई फ्लू के मामले सामने आ रहे हैं। भारतीय फैंस के लिए रविवार यानी 23 जुलाई का दिन बेहद ही निराशाजनक रहा। कोलंबो में खेले गए इमर्जिंग एशिया कप 2023 के फाइनल मैच पाकिस्तान ने भारतीय टीम को 128 रन से रौंदा और खिताब अपने नाम किया। पाकिस्तानी टीम ने दूसरी बार ये खिताब अपने नाम करने में कामयाब हुई। करण जौहर के निर्देशन में बनी फिल्म रॉकी और रानी की प्रेम कहानी की रिलीज को सिर्फ चार दिनों का वक्त बचा है। इस बीच मेकर्स ने नया प्रोमो शेयर है, जिसमें रणवीर सिंह अपने हॉट हॉट लुक्स करते नजर आ रहे हैं। फैंस उनके नए अवतार को देखने के बाद उनकी तारीफ करने से खुद को रोक नहीं पाते। रियलिटी शो बिग बॉस दो के वीकेंड का वार में अभिषेक मल्हान के दोस्त महेश केशवाल आए और उन्होंने अभिषेक को खुलकर बताया कि बिग बिग बॉस में कौन उनका दोस्त और कौन धोखेबाज है। उन्होंने जिया शंकर और फलक नाज पर नॉमिनेशन से बचने के लिए अभिषेक का इस्तेमाल करने का आरोप लगाया। खतरों के खिलाड़ी सीजन तेरह का आगाज हो चुका है।
इस सीजन में कई जाने माने सेलिब्रिटी कंटेस्टेंट नजर आ रहे हैं। कौन सा कंटेस्टेंट इस सीजन की ट्रॉफी जीतेगा ये जानने के लिए तो हर कोई उत्सुक है, लेकिन इस सीजन के लिए किस सेलिब्रिटी कंटेस्टेंट ने सबसे ज्यादा फीस ली है, क्या आपको उसका नाम पता है? भोजपुरी सिनेमा गानों में रोमांस और भक्ति का रस खूब पिरोया जाता है। इन दिनों सावन का त्योहार चल रहा है। ऐसे में भोजपुरी सिनेमा से बाबा भोलेनाथ को प्रसन्न करने व उनसे अपने मन की मुराद को पूरा करने जैसे कई गाने बनाए गए हैं, जिन्हें अब तक दर्शकों का खूब प्यार मिला है। ऐसा ही एक सॉन्ग माही श्रीवास्तव लेकर आई हैं। भोजपुरी सिनेमा गानों में रोमांस और भक्ति का रस खूब पिरोया जाता है। इन दिनों सावन का त्योहार चल रहा है। ऐसे में भोजपुरी सिनेमा से बाबा भोलेनाथ को प्रसन्न करने व उनसे अपने मन की मुराद को पूरा करने जैसे कई गाने बनाए गए हैं, जिन्हें अब तक दर्शकों का खूब प्यार मिला है। ऐसा ही एक सॉन्ग माही श्रीवास्तव लेकर आई हैं। ये रिश्ता क्या कहलाता है से मशहूर हुई टीवी एक्ट्रेस पूजा जोशी अरोड़ा ने अपनी प्रेगनेंसी की घोषणा की है। वह दूसरी बार मां बनने वाली हैं। हाल ही में एक्ट्रेस ने एक वीडियो के जरिए अपनी प्रेगनेंसी की खुशखबरी फैंस के साथ शेयर की। उनकी बेटी बड़ी बहन बनने के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड हैं। एक्ट्रेस मॉडल उर्फी जावेद ने सोशल मीडिया लिप फिलर का दर्दनाक अनुभव शेयर किया है। एक्ट्रेस ने बताया कि वह मात्र 18 साल की उम्र से लिप फिल रही हैं। उन्होंने ऐसा कई बार किया। उर्फी जावेद ने कई तस्वीरें के जरिए दिखाया है कि फिलर के बाद उनकी हालत कैसी हो जाती है। फिल्म एक्ट्रेसेस रनौत ने अभिनेता वीर दास के साथ मूवी रिवॉल्वर रानी में काम किया है। इस फिल्म में कंगना ने वीर दास को किस किया था। एक रिपोर्ट में दावा किया गया था कि कंगना के किस की वजह से वीर दास को चोट लग गई थी। अब एक्ट्रेस ने जवाब दिया है।